हाय मित्रों आ, इस वीडियो में हम लोग विद्युत विभव का जो शेष पॉइंट है उसको देखेंगे। पिछले वीडियो में बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत विभव क्या होता है उसके बारे में हम लोग अध्ययन किए थे। इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत विभव। सबसे पहले तो हम लोग अच्छी स्थिति का अध्ययन करेंगे। हम यहाँ पर पॉइंट लेते हैं वैद्युत द्विध्रुव के कारण। वैद्युत द्विध्रुव द्विध्रुव के कारण, वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत विभव। तो ये जो वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत विभव है, इसकी दो स्थिति होती है। पहला, अक्षीय स्थिति। अक्षीय स्थिति। अक्षीय स्थिति का हम लोग अध्ययन करेंगे। ध्यान दीजिए, एक डाइपोल डाइपोल के बारे में पिछले प्रश्नावली में हम लोग पढ़े हैं। एक डाइपोल है और ये डाइपोल दो आवेशों से मिलकर बना है। ये एक डाइपोल है, माइनस क्यू माइनस क्यू और प्लस क्यू, दो आवेशों से मिलकर बना है ये डाइपोल। कौन कौन? माइनस क्यू और प्लस क्यू। इसमें इसे बिंदु ए मैं नाम दे देता हूँ और ये बी, यानी एक डाइपोल है ए बी जो माइनस क्यू और प्लस क्यू से मिलकर बना है।
इसका मिडिल पॉइंट O है और टोटल दूरी टू एल है। तो ये दूरी क्या हो जाएगा एल? एक डाइपोल है ए बी जो कि माइनस क्यू प्लस क्यू आवेश से बना है और इसका मिडिल पॉइंट क्या है? ओ है। अब ये जो मिडिल पॉइंट है ओ से ए तक की दूरी एल है और ओ से बी तक की दूरी भी एल है। ये इसका अक्षीय स्थिति कहलाएगा और इसके अक्ष पर एक बिंदु P है। इसके अक्ष पर एक बिंदु क्या है? P है, जिसका बिंदु O से दूरी है स्मॉल are. ध्यान दीजिए, ये एक डाइपोल है ए बी जो माइनस क्यू प्लस क्यू से बना है और इसके मिडिल पॉइंट ओ से आर दूरी पर एक बिंदु क्या है? P है। तो बी से दूरी क्या हो जाएगा? यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर माइनस एल, और ए से दूरी क्या हो जाएगा? तो R plus L. R plus क्या हो जाएगा? एल। बी से आर माइनस एल और ए से आर प्लस एल होगा। इस पॉइंट को लिखा जाएगा, इसको नोट कर लीजिएगा कि माना ए बी एक डाइपोल है जो माइनस क्यू तथा प्लस क्यू से बना है। इस डाइपोल के यानी द्विध्रुव के मध्य बिंदुओं से स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु P है जिसका ए से दूरी आर प्लस एल और बी से दूरी आर माइनस एल है। अक्षीय स्थिति का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक पॉइंट मैं मानता हूँ कि माना, मैं मान लिया, माना प्लस क्यू के कारण, क्यू के कारण, प्लस क्यू के कारण बिंदु P पर, बिंदु P पर वैद्युत विभव, ध्यान दीजिए, माना प्लस क्यू के कारण बिंदु P पर वैद्युत विभव V1 है तो we one equal to हो गया one upon four pi epsilon naught K into Q upon R minus L. ध्यान दीजिए, किसी बिंदु आवेश के कारण होता है one by four pi epsilon zero Q upon R, ठीक उसी तरीके से one by four pi epsilon naught K to Q upon R minus L. क्यों? क्योंकि ये जो टोटल सिस्टम है यह के परावैद्युतांक में है। किसमें रखा गया है? के परावैद्युतांक में, इसलिए यहाँ पर परावैद्युतांक माध्यम के लिया गया है। पुनः पुनः माइनस क्यू के कारण, माइनस क्यू के कारण बिंदु P पर विभव, माइनस क्यू के कारण बिंदु P पर विभव we two equal to हो जाएगा one by four pi epsilon naught K into minus Q upon R plus L. मैं कहा था कि यदि आवेश माइनस है तो विभव माइनस होगा, यदि आवेश प्लस है तो विभव क्या होगा? प्लस होगा। क्योंकि ये जो विभव है एक अदिश राशि है, अतः अतः P पर कुल विभव, P पर कुल विभव, P पर कुल विभव कितना होगा? तो V equal to हो जाएगा V one plus V two, V equal to V one plus V two. तो यहाँ पर देखिए ये V equal to V one का मान क्या है? तो one upon four pi epsilon naught K into Q upon R minus L minus one upon four pi epsilon naught K into Q upon R plus L. ध्यान दीजिए माइनस क्यों हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये माइनस है, इसलिए यहाँ पर प्लस किसमें बदल जाएगा? माइनस में। दोनों में क्या कॉमन है ध्यान दीजिए, तो one upon four pi epsilon naught K into Q bracket में यहाँ पर बचेगा आर माइनस एल और minus one upon R plus L. अब ये लघुत्तम ले लीजिए, तो one upon four pi epsilon naught K Q bracket में हो जाएगा R plus L minus R. ध्यान दीजिए यहाँ पर आर माइनस एल होगा, लेकिन आगे माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस।
बटे में यहाँ पर R minus L into R plus L लिख दीजिए एक बार, R minus L into R plus L. यहाँ पर हो गया one upon four pi epsilon naught K into Q bracket में। अब जो कट रहा है कटाइए, देखिए यहाँ पर आर से आर कट गया, L L two L, L L कितना कितना हो गया टू एल, तो गुणे लिख दीजिए टू एल बटे में। ये बताइए कि A plus B into A minus B बराबर क्या होता है, A square minus B square, तो यहाँ से हो जाएगा R square minus L square. चूँकि L is less than is less than R, यानी ये जो एल है आर की तुलना में बहुत छोटा है, तो जब एल आर की तुलना में बहुत छोटा होगा तो उसका वर्ग करेंगे तो वह और छोटा हो जाएगा। अतः इसे छोड़ने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो भी इक्वल टू हो गया one upon four pi epsilon naught K into two Q L upon R square. अब यहाँ पर हम ये देखेंगे कि चूंकि P इक्वल टू होता क्या है, तो two Q L, P equal to क्या होता है टू क्यू एल, इसलिए V equal to क्या हो जाएगा one upon four pi epsilon naught K into P upon R square. यहाँ पर के क्या है, परावैद्युतांक है, तो चूंकि हम लिखेंगे वायु के लिए, वायु के लिए के इक्वल टू कितना होता है वन, बताया गया है कि वायु के लिए के का मान क्या होता है वन, मान रख दीजिए तभी इक्वल टू क्या मिलेगा one upon four pi epsilon naught into P upon क्या हो गया आर स्क्वायर. ये हो गया हम लोगों का अक्षीय स्थिति में वैद्युत विभव। नोट कर लीजिए, अक्षीय स्थिति में वैद्युत विभव। अब देखिए निरक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति।
निरक्षीय स्थिति का मतलब क्या हुआ? जो डाइपोल जो डाइपोल था उसके अक्षीय स्थिति से हटकर, उसके अक्षीय स्थिति से हटकर जो स्थिति होगा उसे हम लोग निरक्षीय स्थिति के नाम से जानते हैं। तो एक डाइपोल पहले बनाया जाए। यह एक डाइपोल है। ये डाइपोल कैसा है? ए बी किससे मिलकर बना है? तो minus Q charge plus Q charge. ये जो डाइपोल है दो चार्जों से मिलकर बना है, एक माइनस चार्ज और एक प्लस चार्ज। इसका मिडिल पॉइंट ओ और इस मिडिल पॉइंट पर ही एक बिंदु ले लीजिए। मान लीजिए यहाँ पे एक बिंदु क्या है? P है, और इसको मिला दीजिए। ठीक है, इसको मिलाने के पश्चात ये जो दूरी है ये L होगा, ये भी दूरी L, क्योंकि AB की टोटल दूरी होता है 2L या 2A मान सकते हैं। और ये जो दूरी है इसको मैं R ले लिया, क्या ले लिया गया? R। तो बताइए कि जब POR है तो AP कितना होगा? तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें ये ध्यान देना होगा कि एक मानक स्थिति लिखना ज़रूरी होता है और मानक स्थिति क्या लिखा जाएगा तो बताया जा चुका है कि मानक स्थिति के लिए जो भी पॉइंट बनाया गया, जैसे मान लीजिए मैं लिख लिख दिया कि माना ए बी एक द्विध्रुव है, माना ए बी एक, माना ए बी एक द्विध्रुव है, द्विध्रुव है जो माइनस क्यू तथा प्लस क्यू आवेश से बना है, माइनस क्यू तथा प्लस क्यू आवेश से बना है। मध्य बिंदु या बिंदु ओ से स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु एक बिंदु P है जिसका जिसका A तथा B से दूरी, ध्यान दीजिए 90 डिग्री है तो ये कर्ण हो गया, एपी क्या हो गया, कर्ण, तो दूरी कितना हो जाएगा रूट में, तो R square plus L square, R square plus क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर। यह हो गया ए पी और बी पी की दूरी equal to A P equal to B P. पुनः माना जाए, माना प्लस क्यू के कारण P पर विभव, विभव we one equal to, यानी मान लिया कि प्लस क्यू के कारण P पर विभव क्या है, we one है। और एक बात ध्यान दीजिएगा कि ये टोटल जो सिस्टम है यह के परावैद्युतांक में रखा गया है। किसमें रखा गया है, के परावैद्युतांक, के परावैद्युतांक में, इसे नोट कर लीजिएगा। तो P पर we one यानी विभव we one equal to क्या हो जाएगा, तो one by four pi epsilon zero naught K into Q बटे में बी पी, क्यू अपन क्या आ जाएगा, बी पी। क्यों की प्लस क्यू से दूरी क्या है, बी पी है, ध्यान दीजिए B P. Equation number first. पुनः माइनस क्यू के कारण, माइनस क्यू के कारण P पर विभव, माइनस क्यू के कारण P पर विभव V two equal to one by four pi epsilon zero K into minus Q upon A P. ये इक्वेशन नंबर क्या हो गया, सेकंड। चूंकि मैं पीछे बता चुका हूं कि we one और we to यानी जो विभव है एक अदिश राशि है, अतः हम लिख सकते हैं, अतः P पर कुल विभव, P पर कुल विभव V equal to V one plus V two. V equal to क्या हो जाएगा? V one plus V two. तो V equal to V one का मान देखिए क्या है, V one, V one equal to है one by four pi epsilon naught K into Q upon B P minus, क्योंकि ये माइनस है, one upon four pi epsilon naught K into Q upon A P. चूँकि ए पी इक्वल टू क्या है, बी पी है, यहाँ पर देखिए A P equal to B P, अतः अतः यहाँ पर क्या लिखा जाएगा कि V equal to one by four pi epsilon naught K into Q upon B P minus one upon four pi epsilon naught K into Q upon B P, क्योंकि दोनों बराबर है तो ए पी के जगह पर मैं बी पी लिख दिया। अब ये यहाँ पर देखिए दोनों राशि बराबर हो गया तो घट कर क्या हो गया, we equal to zero. तो ध्यान दीजिएगा, निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर, निरक्षीय स्थिति में किसी भी बिंदु पर विभव क्या होता है, शून्य होता है। यानी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी भी बिंदु पर वैद्युत विभव क्या होता है, शून्य होता है। लेकिन तीव्रता शून्य नहीं होती, ये ध्यान दीजिएगा, विभव शून्य है, तीव्रता शून्य नहीं होती। तो ये दो स्थिति का हम लोग अध्ययन किए, एक अक्षीय स्थिति और एक निरक्षीय स्थिति। अब हम लोग अध्ययन करेंगे वैद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु पर विभव, यानी किसी डाइपोल के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत विभव क्या होगा उसका हम लोग अध्ययन करेंगे, लेकिन पहले इसे नोट कर लीजिए। अक्षी देखें हम लोग, निरक्षी, अब किसी भी स्थिति में ये लिखेंगे। तीसरा पॉइंट है वैद्युत द्विध्रुव वैद्युत द्विध्रुव के कारण, वैद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर बिंदु पर विभव। एक अक्षीय स्थिति था और एक निरक्षीय। अब किसी बिंदु पर विभव क्या होगा? किसी बिंदु पर। तो सबसे पहले ग्राफ बनाया जाए, ध्यान दीजिए, यह एक डाइपोल है, एक डाइपोल है ए बी, कैसा है? ए बी है, माइनस क्यू और प्लस क्यू से मिलकर बना है। किससे बना है? माइनस क्यू और प्लस क्यू। और यहाँ पर एक बिंदु है पी, यहाँ पर एक बिंदु पी है जो कि न अक्षीय स्थिति में है न निरक्षीय स्थिति में, और इसका मिडिल पॉइंट है। इसको मिलाइए, ठीक है, इसको मिलाना है ए को डॉट डॉट लाइन से मिलाना है, फिर बी को मिलाइए, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, ये जो मिडिल वाली लाइन है इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाइए। अब ए से इस पर लंब डालिए, किससे? ए से, ए से इस पर लंब खींचिए, ये लंब हो गया। ठीक इसी तरीके से बी से भी इस पर लंब खींचिए, ये लंब हो गया। ध्यान दीजिए मैं क्या कहा, एक डाइपोल बनाइए और कोई किसी अलग स्थिति में एक बिंदु पी लीजिए, पी से ए बी को मिलाइए और मिडिल पॉइंट ओ से होकर जाने वाली रेखा को आगे बढ़ाइए, ए से उस रेखा पर लंब डालिए, बी से भी उस रेखा पर लंब डालिए। इस दिशा में हम लोगों का माइनस से प्लस की तरफ होगा वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। अब इसके बाद देखिए, ये जो बिंदु है इसको मैं डी लिख दिया और इस बिंदु को मैं लिख दिया सी। ये जो दूरी है ए से लेकर ओ तक का, ये डी है, डी बिंदु है, ए से लेकर ओ तक का दूरी एल, पुनः ओ से लेकर बी तक का दूरी क्या है, एल है। इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। और ये जो दूरी है मिडिल पॉइंट की दूरी, ये जो दूरी है यहाँ से लेकर यहाँ तक की, इस दूरी को मैं लिख देता हूँ आर।
ध्यान दीजिए, पहले मैं क्या बताया, ए बी एक डाइपोल है और किसी भी स्थिति में एक बिंदु P ले लिया, P से ए बी को मिलाया, P से होकर जाने वाली रेखा O पर A और B से लंब डाल दिया। A से जो लंब डाला गया है उस बिंदु को मैं D से इंडिकेट किया और B से जो लंब डाला गया है उसको C से इंडिकेट किया। अब यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे, आ, कुछ मानक परिस्थितियाँ होती है जिसको मैं बार बार समझाया हूँ लिखने को। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि माना ए बी एक द्विध्रुव है, माना माना ए बी माना ए बी एक द्विध्रुव है, द्विध्रुव है, माना ए बी एक द्विध्रुव है। और ए बी जब एक द्विध्रुव हो गया तो ये किससे मिलकर बना है, तो माइनस क्यू और प्लस क्यू से। तो यहीं पर वो पॉइंट जोड़ देंगे जो माइनस क्यू तथा प्लस क्यू से मिलकर मिलकर बना है। किससे बना है? माइनस क्यू और प्लस क्यू से मिलकर बना है। अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि ये जो माइनस क्यू प्लस क्यू से मिलकर बना है एवं एवं ए तथा ए तथा बी के बीच की दूरी, बीच की दूरी टू एल है। क्या माना गया है? टू एल है। एवं किसी भी स्थिति माना माना इस पॉइंट को मैं लिख दूं, माना P के P के ध्रुवीय ध्रुवीय P के ध्रुवीय नियामक नियमांक P के ध्रुवीय नियमांक आर थीटा है। यानी यहाँ पर ये जो एंगल है, ये जो एंगल है ये थीटा है। इस एंगल को किससे इंडिकेट किया गया है? थीटा से। फिगर पर भी थोड़ा ध्यान देते रहिएगा। अब इसके बाद देखिए, ये जो आर थीटा में मान लिया तो यहाँ से एक बिंदु हम लें कि ए डी यानी ए से पी की दूरी क्या होगी, ए से P की दूरी, ए से पी की दूरी यानी A P A P equal to हो जाएगा डी पी, क्योंकि लंब डाला गया है, तो A P equal to D P, A P equal to क्या हो गया? डी पी। और इसको हम लोग लिख सकते हैं डी पी को ओ पी धन O D, O P, O P धन ओ डी, क्योंकि डी पी को हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर ये देखा जाए कि ओ पी, ओ पी क्या है? आर है, ओ पी क्या है? आर है, तो इसको हम लोग लिखेंगे R plus L cos theta, R plus L cos theta. ये एल कास थीटा कैसे हो गया? तो यहाँ पर देखिए इस एंगल को हम लोग क्या माने हैं? थीटा, तो ये भी एंगल क्या होगा? थीटा। जब थीटा होगा तो कास थीटा बराबर ये जो है हम लोगों का कर्ण है जो कि एल है, और ये दूरी हमको चाहिए, तो कास थीटा बराबर क्या होगा? तो कास थीटा बराबर हो जाएगा आधार बटा कर्ण। आधार क्या है? तो ओडी है, और कर्ण क्या है? तो एल है, तो ओडी इक्वल टू क्या हो जाएगा? तो L cos theta, OD equal to L cos theta. और ये जो ओडी है यह मान ओसी के बराबर होगा, ओसी, ओसी के बराबर हो जाएगा। तब यहाँ पर ये देखेंगे हम लोग कि बीपी का वैल्यू क्या है। इसी प्रकार, इसी प्रकार, इसी प्रकार बी से पी की दूरी, बी से पी की दूरी, बी से पी की दूरी बीपी इक्वल टू क्या होगा? तो बी से पी की दूरी बीपी इक्वल टू हो जाएगा बीपी, बीपी को हम लोग लिख सकते हैं सीपी, लंब डाला गया है, बीपी इक्वल टू सीपी। और सीपी को क्या लिख सकते हैं? तो ओपी से अगर हम ओसी घटा दें, ओपी से ओसी घटा दें तो क्या बचेगा? सीपी। और ओपी इक्वल टू क्या है? आर, और ओसी, ओसी अभी यहाँ पर क्या लिखा गया है? एल कास थीटा, तो आर माइनस क्या हो गया? एल कास थीटा। तो ये तो अभी हम लोग बिंदु पी का ए और बी से दूरी का कैलकुलेशन किया। जब दूरी आ गया तब अब लिखा जाएगा यहाँ पर अतः अतः प्लस क्यू के कारण कारण किसके कारण? प्लस क्यू के कारण P पर विभव, प्लस क्यू के कारण P पर विभव V one equal to क्या होगा? तो V one equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon zero. ध्यान दीजिए ये जो निकाय है ये वाई में रखा गया शुरू में ही, अगर चाहते हैं कि के के रूप में करें तो यहाँ पर के जोड़ दीजिएगा। तो one by four pi epsilon zero into Q upon दूरी क्या है, प्लस क्यू से बी पी। अब बी पी बराबर आया क्या है, आर माइनस एल cos theta, तो लिख दीजिए R minus L cos theta. Equation first. पुनः पुनः माइनस क्यू के कारण, माइनस क्यू के कारण P पर विभव, माइनस क्यू के कारण P पर विभव V two equal to minus Q के कारण P पर विभव V two equal to one upon four pi epsilon zero into आवेश निगेटिव है तो ये मान क्या हो जाएगा, ऋणात्मक Q upon A P. A P का मान क्या है, यहाँ पर देखिए A P R plus L cos theta, तो यहाँ पर मैं लिख दिया R plus L cos theta. यह हो गया we to का मान। ये इक्वेशन नंबर क्या हो गया, सेकेंड। दोनों को जोड़ दीजिए, अतः अतः P पर विभव, अतः P पर विभव, P पर विभव V equal to V one plus V two, V one का मान one upon four pi epsilon zero. ध्यान दीजिए दोनों में क्या कॉमन है, तो one by four pi epsilon zero, one by four pi epsilon zero, Q Q Q मैं कॉमन ले लिया ब्रैकेट में, यहाँ पर हो गया one upon R minus L cos theta और minus one upon R plus L cos theta. अब यहाँ पर इस ब्रैकेट को सॉल्व किया जाए, देखा जाए क्या प्राप्त हो रहा है। अतः भी इक्वल टू हो गया one upon four pi epsilon naught into Q bracket में यहाँ पर हो जाएगा R plus L cos theta और minus R plus L cos theta. ध्यान दीजिए लघुत्तम लेने पर ये माइनस वाला प्लस, प्लस वाला क्या हो जाएगा माइनस, बटे में हो जाएगा R square minus L square cos square theta, क्योंकि एक प्लस है तो एक क्या है माइनस, यहाँ पर आर से आर क्या होगा कट जाएगा, तो we equal to क्या हो गया one upon four pi epsilon zero into two Q L cos theta, two Q L cos theta बटे में क्या हो जाएगा तो R square minus L square cos square theta. चूँकि अभी बताया गया है कि L is less than is less than R, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि चूँकि L square cos square theta is less than is less than R square. ध्यान दीजिए L square cos square theta का मान आर स्क्वायर से बहुत छोटा है, अतः इसे छोड़ने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अतः हम लिख सकते हैं यहाँ पर v equal to one by four pi epsilon zero, one by four pi epsilon zero P cos theta upon R square. P cos theta upon क्या हो गया आर स्क्वायर. यह व्यंजक है हम लोगों का किसी भी स्थिति में। अब यदि अक्षीय स्थिति कहेगा तो थीटा बराबर जीरो रखिएगा, निरक्षीय कहेगा तो नब्बे रखिएगा। तो यहाँ पर तीन स्थिति की हम लोग विवेचना किए, एक अक्षीय स्थिति, एक निरक्षीय स्थिति और एक किसी भी स्थिति में। तो ये ध्यान दीजिएगा। और ये भी हमें ध्यान देना है कि अगर प्लस चार्ज है तो प्लस विभव होगा और माइनस चार्ज है तो माइनस विभव होगा। नोट कर लीजिए इसे। अब हम बात करेंगे समविभव पृष्ठ का। अगर आप नोट नहीं किए हैं तो वीडियो को थोड़ा रोक कर नोट कर सकते हैं। समविभव पृष्ठ, समविभव पृष्ठ के बारे में हेडिंग में दे दे रहा हूं, सम विभव, समविभव पृष्ठ।
समविभव पृष्ठ क्या है, इसके बारे में देखिए। समविभव पृष्ठ किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ, डेफिनेशन में लिख दे रहा हूं, नोट कर लीजिएगा। किसी किसी वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत क्षेत्र में किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया खींचा गया खींचा गया वह पृष्ठ किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं जिस पर स्थित सभी बिंदुओं स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव बराबर हो, वैद्युत विभव बराबर हो, वैद्युत विभव बराबर हो, कामा समविभव पृष्ठ कहलाता है। सम विभव पृष्ठ कहलाता है। मैं क्या लिखा हूं, नोट कर लीजिए। किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ, किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव बराबर हो, सभी बिंदु पर वैद्युत विभव क्या हो, बराबर हो, समविभव पृष्ठ कहलाता है। मान लीजिए कि यहाँ पर एक प्लस क्यू कूलाम का चार्ज है और इसके चारों तरफ एक ऐसा पृष्ठ मैं ले रहा हूँ जहाँ पर विभव क्या है, बराबर है। तो इससे जो भी होगा वैद्युत बल रेखाएं गुजरेगी, ये सब लंबवत होगा पृष्ठ के, सब पृष्ठ के लंबवत होता है।
इसका मतलब कि हम दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि समविभव पृष्ठ पर, किस पर? समविभव पृष्ठ पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर शून्य होता है। ध्यान दीजिए कि सम, अगर समविभव समविभव का मतलब अभी डिफिनीशन में देख लीजिए कि इस, किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव क्या हो, बराबर हो। और जब वैद्युत विभव बराबर होगा तो मान लीजिए कि यहाँ पर एक बिंदु में ए ले लिया, एक बिंदु यहाँ पर बी में ले लिया, तो यहाँ से V A minus V B equal to क्या मिलेगा, ज़ीरो। क्यों? क्योंकि जब V A minus V B equal to zero होगा तो इसका मतलब कि विभवांतर ज़ीरो हो गया, और जब विभवांतर ज़ीरो हो गया तो W इक्वल टू हम लोग पढ़े हैं कि V A minus V B into Q. अतः किसी आवेश को यदि ए से बी तक हम लेकर जाएँ तो उस स्थिति में कार्य क्या होगा, ज़ीरो। उस स्थिति में कार्य क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ये ध्यान दीजिए। तो उसी पॉइंट को मैं बता रहा हूँ कि अगर हम किसी आवेश को समविभव पृष्ठ के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, समविभव पृष्ठ के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कोई कार्य नहीं होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देख लीजिए कि जब V A minus V B equal to zero तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, ज़ीरो। अतः अगर किसी आवेश को ए से बी तक ले जाया जाए तो उस अवस्था में कार्य नहीं होगा। परंतु ये तभी संभव है जबकि वैद्युत आवेश को वैद्युत क्षेत्र के क्या लिया जाए, लंबवत लिया जाए। यानी ये तभी संभव है जब वैद्युत आवेश को वैद्युत क्षेत्र के लंबवत ले जाया जाए। अतः समविभव पृष्ठ प्रत्येक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की दिशा के क्या होता है, लंबवत होता है। तो इससे एक पॉइंट प्रूव होता है। वो पॉइंट क्या है ये भी ध्यान दीजिए, परीक्षा में आता रहता है, इसको नोट कर लीजिए। अतः यहाँ पर वर्क ज़ीरो होने से तात्पर्य है कि जो आवेश है सदैव वैद्युत क्षेत्र के क्या होना चाहिए, लंबवत होना चाहिए। अतः इसे सिद्ध होता है कि समविभव पृष्ठ, अतः इसे सिद्ध होता है कि सम विभव पृष्ठ, समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर, के प्रत्येक बिंदु पर बिंदु पर बिंदु पर बल रेखाएँ बल रेखाएँ बल रेखाएँ पृष्ठ के लंबवत होती है, पृष्ठ के लंबवत होती है।
यानी ये जो बल रेखाएँ हैं सदैव पृष्ठ के क्या होती है, लंबवत होती है। आता है पेपर में किस सीधे दिखाइए कि जो समविभव पृष्ठ है उसके प्रत्येक बिंदु पर बल रेखाएँ पृष्ठ के क्या होती है, लंबवत होती है। तो इसी पॉइंट को हमें समझाना होगा जो अभी बताया गया है कि अगर समविभव पृष्ठ है तो किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर सदैव शून्य होगा, तो अतः डब्लू यानी किया गया कार्य भी क्या होगा, शून्य होगा। और ये तभी संभव है जब आवेश को हम वैद्युत क्षेत्र के क्या करें, लंबवत लेकर जाएँ। अतः इसे प्रूव होता है कि समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर बल रेखाएँ पृष्ठ के सदैव क्या होती है, लंबवत होती है। अब हम बात करेंगे वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का। किसका? वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का। ध्यान दीजिए, वैद्युत स्थितिज वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, इसके बारे में। वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में हम लोग देखेंगे क्या है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। ध्यान दीजिए, एक निकाय मैं ले ले लेता हूँ, एक निकाय जो कि प्लस क्यू वन चार्ज से एक बना है। पहला निकाय ए है और दूसरा निकाय बी है, जो प्लस क्यू टू चार्ज से बना है। दोनों के बीच की दूरी क्या है, आर है। ध्यान दीजिए, ए पर प्लस क्यू वन आवेश है और बी पर प्लस क्यू टू आवेश है। अब सबसे पहले हम लोग ये देखें कि वैद्युत स्थितिज ऊर्जा है क्या। दो वैद्युत आवेश एक दूसरे को आकर्षित अथवा प्रतिकर्षित करते हैं, ये पीछे भी हम लोग पढ़े हैं कि जो दो वैद्युत आवेश हैं एक दूसरे को आकर्षित अथवा प्रतिकर्षित करते हैं। अतः आवेशों को एक दूसरे से दूर ले जाने में अथवा एक दूसरे के समीप लाने में, यानी ये जो आवेश है इन्हें एक दूसरे से दूर ले जाइए अथवा समीप लाइए, निश्चित है कि हमें कार्य करना पड़ेगा। यानी दो चार्ज हैं, दो चार्ज पार्टिकल हैं, सपोज डेट एक क्यू वन है और एक क्यू टू है। या तो इन दोनों को दूर लेकर जाइए या तो इन दोनों को नज़दीक लेकर आइए। तो ऐसी स्थिति में निश्चित है कि तभी संभव है जब हम कोई कार्य करें।
जब हम क्या करें, कोई कार्य करें, और यह कार्य उन आवेशों के निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में क्या हो जाता है, संचित हो जाता है। यानी कि इन्हीं दो आवेश को या तो एक दूसरे से दूर कीजिए अथवा एक दूसरे के समीप लाइए, और ऐसी स्थिति में हमें कार्य करना होगा, और जब हम कार्य करेंगे तो वही कार्य उसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में क्या हो जाता है, संचित हो जाता है, और इसे ही निकाय के वैद्युत स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। अतः वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का डेफिनेशन क्या होगा, तो आवेशों के आवेशों आवेशों के किसी निकाय की, आवेशों के किसी निकाय की, आवेशों के किसी निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, वैद्युत स्थितिज वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा उस कार्य के बराबर होती है, उस कार्य के बराबर होती है, उस कार्य के बराबर होती है जो उन आवेशों को, जो उन आवेशों को आवेशों को अनंत से अनंत से परस्पर समीप लाकर, परस्पर समीप लाकर समीप लाकर निकाय की रचना करने में, निकाय की रचना करने में, निकाय की रचना करने में किया जाता है।
फिर से डेफिनेशन देखिए, आवेशों के किसी निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, आवेशों के किसी निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा उस निकाय के बराबर होती है जो उन आवेशों को अनंत से परस्पर समीप ला, समीप लाकर निकाय की रचना करने में किया जाता है। यह हम लोग का डेफिनेशन है। अब ये देखा जाए कि ये तो हो गया डेफिनेशन वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का। अब मान लिया जाए कि एक निकाय ए बी है, यहाँ पर देखिए मैं मान लिया कि एक निकाय क्या है, ए बी है, जो प्लस क्यू वन और प्लस क्यू टू आवेश से बना है। अब इस निकाय की जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करने के लिए मान लें कि प्लस क्यू टू बिंदु बी बिंदु बी पर न होकर अनंत पर है। मैं मान लिया कि ये जो प्लस क्यू टू चार्ज है यह बी पर न होकर कहीं इन्फिनिटी पर है। मैं ये मान लिया कि ये जो प्लस क्यू टू है यह बी पर न होकर कहीं क्या है, अनंत पर है। अतः आवेश Q1 के कारण बिंदु बी पर विभव स्थित होगा। अतः आवेश यहाँ पर लिखा जाए, अतः आवेश आवेश Q1 के कारण Q1 के कारण B पर विभव, Q1 कारण B पर विभव V1 equal to क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon zero into Q one by R. किसी बिंदु आवेश के कारण विभव है तो Q1 के कारण B पर विभव क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon zero naught Q one by क्या हो जाएगा, आर. अब ये बताइए कि B पर तो विभव हो गया किसके कारण, Q1 के कारण, और ये जो Q2 है इस Q2 को अनंत से B पर लाया जा रहा है। कहाँ पर, B पर, अनंत से लाया जा रहा है। अतः अतः V1 equal to हो जाएगा V1 equal to W upon Q two. V one equal to क्या हो जाएगा, W upon Q two. Definition के अनुसार जैसे W upon Q G Q naught पढ़े हैं वैसे ही V one equal W upon Q two, और इसके बराबर है क्या, तो one by four pi epsilon naught into Q one by क्या है, और ये जो क्यू टू है भाग है, अगर इसका इस साइड में पक्षांतर करें तो क्या हो जाएगा, गुणा। सो डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो गया, one by four pi epsilon naught into Q one Q two by R.
W equal to क्या हो गया? One by four pi epsilon naught Q one Q two by क्या हो गया? आर. ये जो कार्य है, ये तो कार्य हम किए हैं किस पर? तो Q1 Q2 को, यानी Q1 के समीप Q2 को लाकर। तो Q1 के समीप Q2 को आर दूरी पर लाने में ये जो कार्य हुआ है, यही कार्य स्थिति ऊर्जा के रूप में क्या होगा? संचित होगा। अतः अतः जब ये स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगा तो इसी पॉइंट को हम लिखेंगे U is equal to one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught Q one Q two by क्या हो जाएगा R, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R. ये हो गया हम लोगों का वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक। तो याद रखिएगा कि वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक U equal to हो गया one by four pi epsilon naught Q one Q two by R. अब चूंकि दोनों पॉजिटिव है, अगर दोनों निगेटिव है तो माइनस रखिएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, अगर एक इसमें से माइनस है तो स्थितिज ऊर्जा भी क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा। ये था वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। यहाँ पर हम लोग Q2 को Q1 के निकट आर दूरी पर लाकर जो भी वर्क किया और यही वर्क इस निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो गया। अगला पॉइंट है विभव प्रवणता और विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। इस पर हम लोग बात करेंगे, नोट कर लीजिए तब तक इसे, इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ें। अब देखिए विभव प्रवणता, सबसे पहले हम लोग विभव प्रवणता को ही देखेंगे। विभव प्रवणता हेडिंग है, विभव प्रवणता। देखिए विभव प्रवणता है क्या, यहाँ पर एक पॉइंट, एक बिंदु O पर प्लस क्यू कूलाम का एक कोई चार्ज है, इस पर बिंदु O पर और इस रेखा पर एक बिंदु ए है, दूसरा बिंदु बी है, बी पर एक परीक्षण आवेश क्यू नॉट है और ये बल एफ है और यह रेखा इसी तरह इन्फिनिटी तक है। यहाँ से लेकर ए तक का दूरी है एक्स और ये जो दूरी है डी एक्स है, ये दूरी डी एक्स है, या इसको मैं लिख देता हूँ डेल्टा एक्स, ये डेल्टा एक्स है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है जो बाहर की तरफ है। अब देखिए विभव प्रवणता का बात है। माना कि बिंदु ओ पर प्लस क्यू आवेश, यानी ये जो पॉइंट है मैं मान लिया कि बिंदु ओ पर प्लस क्यू आवेश है, जो बिंदु आवेश के कारण एक अक्ष के अनुदिश वैद्युत क्षेत्र ई की दिशा में बिंदु ओ से एक्स दूरी पर, देखिए ये हम लोग का इलेक्ट्रिक फील्ड है और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की दिशा में ओ से एक्स दूरी पर एक बिंदु ए है और डेल्टा एक्स ए से डेल्टा एक्स दूरी पर बिंदु क्या है, बी है, यानी हो गया x plus delta x. अगर यहाँ से यहाँ तक का दूरी कहा जाए तो x plus delta क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। तो x plus delta x दूरी पर बिंदु क्या है, b है। एक पॉइंट हम लोग पढ़े कि V is equal to one by four pi epsilon naught into Q by R. ये पॉइंट बताता है कि दूरी बढ़ेगा तो V घटेगा और दूरी घटेगा तो V क्या होगा, बढ़ेगा। अतः यदि हम यहाँ पर वोल्टेज भी लेते हैं विभव, तो V पर विभव क्या होगा, तो V minus delta V होगा। क्यों? क्योंकि जब डेल्टा एक्स दूरी बढ़ेगा तो डेल्टा V क्या होगा, वोल्टेज यानी विभव कम होगा। तो अब इस पॉइंट को यहाँ पर इंडिकेट किया गया है कि यदि x के x दूरी होने के कारण A पर विभव भी है तो B पर कितना हो जाएगा, तो V minus delta V। क्यों? क्योंकि दूरी बढ़ने के साथ विभव क्या होता है, घटता है। अतः तब किसी वैद्युत क्षेत्र में क्षेत्र की दिशा के अनुदिश वैद्युत विभव का मान क्या हो जाता है, घट जाता है। अतः यहाँ से एक डेफिनेशन बनता है। हम यहाँ पर एक पॉइंट देखें कि दूरी बढ़ा रहे हैं तो विभव घट रहा है, जब दूरी घटाएंगे तो विभव क्या होगा, बढ़ेगा। अतः वैद्युत क्षेत्र की दिशा में, अतः हम लिख सकते हैं, अतः वैद्युत क्षेत्र की दिशा में, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ, दूरी परिवर्तन दूरी परिवर्तन के साथ, दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर, विभव परिवर्तन विभव परिवर्तन की दर, विभव परिवर्तन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं। क्या कहते हैं? विभव प्रवणता कहते हैं। ये हम लोग का मुख्य पॉइंट है। यानी जैसे जैसे मैं दूरी बढ़ा रहा हूँ तो विभव घट रहा है, और जब दूरी घटाएँगे तो विभव क्या होगा? बढ़ेगा। तो उसी पॉइंट को मैं लिखा हूँ कि अतः वैद्युत क्षेत्र की दिशा में, ये देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड की दिशा है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर को, दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर को किस नाम से जाना जाता है? तो विभव प्रवणता। अतः अतः विभव प्रवणता विभव प्रवणता विभव प्रवणता बराबर हो जाएगा minus delta V by delta X, minus delta V by delta X. ये जो माइनस है ये इंडिकेट कर रहा है कि दूरी बढ़ेगा तो विभव क्या होगा? घटेगा, और जब दूरी घटेगा तो विभव क्या होगा? बढ़ेगा, यानी ये निगेटिव होगा। तो ध्यान दीजिएगा कि विभव प्रवणता बराबर हो जाएगा minus delta V by delta X, अर्थात विभव में परिवर्तन बटे में दूरी में परिवर्तन। तो ये पॉइंट किसका था? तो विभव प्रवणता का। अब यहाँ पर एक हेडिंग मैं लिखता हूँ, दोनों में रिलेशन क्या है? दोनों में रिलेशन, यानी यहाँ पर पॉइंट है कि विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। विभव प्रवणता, विभव प्रवणता तथा वैद्युत, विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तीव्रता में संबंध, तीव्रता में संबंध, विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में क्या संबंध है उसके बारे में हम लोग देखें। ध्यान दीजिए, माना कि एक अल्पधन परीक्षण आवेश Q0 वैद्युत क्षेत्र E में बिंदु B से A तक लाया जाता है। मान लिया कि एक कोई धन परीक्षण आवेश है Q0, इसको B से कहाँ तक लाया जा रहा है, A तक। तो अगर B से A तक लाएंगे तो उस अवस्था में सबसे पहले ये देखें कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इस पर बल कितना लगेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड E के कारण Q0 पर बल हो जाएगा F बराबर Q0 E, F बराबर Q0 क्या हो जाएगा E। अतः, अतः ये बताइए कि ये जो बल है इस बल के विरुद्ध अगर B से A तक हम लाते हैं, डेल्टा x दूरी विस्थापित करते हैं, तब कार्य क्या होगा। अतः डेल्टा x दूरी विस्थापन में, विस्थापन में कार्य, डेल्टा x दूरी विस्थापन में कार्य डेल्टा W इक्वल टू हो जाएगा F गुणे माइनस डेल्टा एक्स। क्यों? क्योंकि B से A पर ला रहे हैं, अगर A से B पर लेकर जाते तो प्लस लिखते, B से A पर आ रहे हैं तो क्या लिखेंगे, माइनस, क्योंकि दिशा विपरीत है और विस्थापन एक सदिश राशि है। और F का मान क्या है, Q zero into E into delta क्या हो गया, एक्स, माइनस के साथ Q zero into E into delta X. परंतु यदि Q zero गुणा इस साइड में आएगा तो क्या हो जाएगा भाग, तो हम इसे क्या लिखेंगे कि डेल्टा W इक्वल टू यानी delta W by Q zero, delta W by Q zero equal to हो जाएगा माइनस ई डेल्टा एक्स। अब बताइए कि यदि कार्य थोड़ा सा हुआ है तो विभव भी क्या होगा, थोड़ा ही होगा विभवांतर। तो हम लिख सकते हैं अतः delta V equal to minus E into delta X. तो बताइए कि ई बराबर क्या होगा, तो ई इक्वल टू हो जाएगा minus delta V upon delta X. फिर से समझ लीजिए, मैं मान लिया कि एक कोई परीक्षण आवेश Q0 है जो B पर रखा गया है और इसे B से A तक लाने में डेल्टा एक्स दूरी क्या करना पड़ा, विस्थापित करना पड़ा। तो जब डेल्टा एक्स दूरी विस्थापित हुआ है तो उस स्थिति में आ, इस Q0 पर लगने वाला बल पहले क्या होगा, तो F equal to Q zero E। अतः डेल्टा एक्स दूरी विस्थापन में कार्य डेल्टा डब्ल्यू बराबर बल गुणे विस्थापन, चूँकि विस्थापन की दिशा विपरीत है इसलिए मैं माइनस लिख दिया और एफ का मान में रख दिया, तो क्यू यहाँ पर गुणा इधर आएगा तो क्या होगा भाग, तो delta W upon Q zero equal to minus E delta X हो गया। सो डेल्टा we बराबर क्या हो गया, माइनस ई डेल्टा एक्स, अतः ई बराबर क्या होगा, तो minus delta V by delta क्या हो गया, एक्स हो गया। यह हो गया हम लोगों का विभव प्रवणता ये, और ये हो गया हम लोग का इलेक्ट्रिक फील्ड, इन दोनों में रिलेशन। अतः यहाँ से एक निष्कर्ष निकलता है, वह क्या निष्कर्ष है ध्यान दीजिए। अतः इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, अतः वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर किसी दी हुई दिशा में, किसी, किसी दी हुई, किसी दी हुई, दी हुई, दी हुई दिशा में, किसी दी हुई दिशा में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता उस दिशा में, उस दिशा में, उस दिशा में ऋणात्मक विभव प्रवणता, ऋणात्मक विभव प्रवणता, ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होती है।
ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होती है। ध्यान दीजिए, ये जो पॉइंट मिला है, इस पॉइंट का निष्कर्ष है कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर किसी दी हुई दिशा में, वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर किसी दी हुई दिशा में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता उस दिशा में उस दिशा में में छूट गया है, उस दिशा में ऋणात्मक विभव प्रवणता के क्या होता है, बराबर होता है। यह है दोनों में संबंध। अब एक पॉइंट आता है कि इसका मात्रक क्या होगा। इसका मात्रक, मात्रक विभव प्रवणता का मात्रक क्या होता है, तो जवाब होगा वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर। तो याद रखिएगा कि विभव प्रवणता का मात्रक होता है वोल्ट प्रति मीटर। कोई पूछेगा कि विभव प्रवणता का मात्रक क्या होगा, तो जवाब क्या होगा, वोल्ट प्रति मीटर। यहाँ पे एक और पॉइंट मैं लिख दे रहा हूँ, बीमीय सूत्र, बीमीय सूत्र, बीमीय सूत्र किसका, तो विभव प्रवणता का। बीमीय सूत्र होता है M L T minus three A minus one, M L T minus three A minus one. यह हो गया हम लोगों का बीमीय सूत्र, नोट कर लीजिए। अब शेष पॉइंट अगले वीडियो में। धन्यवाद।